नमस्कार में सोनिय शर्म और आप देख रहे हैं लोकल न्यूज ओफ इंडिया गाउं की गुंच दिली तक आई ये निजर डालते हैं आज की तमाम खबरों पर पटना एम्स में हुआ को वेक्सीन का बच्चों पर ट्रायल के दोरान 20 प्रतीशत बच्चों में एंटी बॉडिज मिली किसानों को केन सरकार का बड़ा तोफा खरीफ फसलों में MSP बढ़ाने को मिली कैबिनेट की बंचूरी दान बाजरा, अरर, तिल, मक्का और रागी की बढ़ाई गई MSP दिली में करोना के 337 नए मामले और 36 मौद बारत के प्रती पूरी तरह से प्रती बद है ट्वीटर नए नियमों को मानने की कर रहा है पूरी कोशिश ट्वीटर का कहना है हमने सरकार को भरोसा दिया सरकार से सकरात्मक बातचीत रखेंगे जारी बाबा राम देव भी लगवाएंगे करोना वैक्सीन वो लोगों को वैक्सीन लगाने की करेंगे अपील देश के कई राज्यों में करोना की रफ्तार हुई कम देश की GDP 2021 में 8.3 प्रतिशत बढ़ेगी लखनव समय 14 शहरों में CBI की रेड येश बैंक में हुआ 446 करोड का फ्रोड की FIR दर्ड CBI की 16 टीमों ने बैंक शाखाओं में की जाश शुरू बच्चों में करोना मेनेजमेंट को लेकर दिल्ली स्वास्ते मंतराले ने जारी की काइडलाइन 5 साल से चोटे बच्चों को मास्क की जुरूरत नहीं और कहा रैमडे सीविर इंजेक्शन का प्रियोग बच्चों पर ना करें मौसम विवागने का 12 जुन को हो सकते दिल्ली में मद्यम बारिश दिल्ली में बुद्वार को साल का सबसे गर्म दिन दर्ज दिल्ली का अधिक्तम तापमान चवालिस के पार रामदेव की कोरो निल पर लगाए या निपाल में प्रतिबन पहलवान शुशील की आज कोर्ट में पेशी बड़ेगी रिमान शुशान सिंग के पिता की याचिका पर दिल्ली हाई कोर्ट में आज फैसला जासी में वही पानी की किलत लोगों को पानी लेने के लिए दो से तीन किलोमेटर दूर जाना पड़ रहे है प्रशाशन अपनी तरफ से नहीं उठा रहा कदम केवल टेंकर के पानी के भरों से लोग यदि टेंकर नहीं आया तो हो सकते है परिशानी इसी प्रकार देश बर की तमाम खबर जानने के लिए जुड़े रहे लोकल नियूज ओफ इंडिया के साथ धन्यवाद